दोस्तों 2019 में Uttar pradesh में एक गठबंधन हुआ था, मायावती और akhileshyadav. नेताजी मुलायम सिंह यादव उस वक्त जीवित थे, उनके सामने ही यह गठबंधन हुआ था। सीट शेयरिंग हुई थी। 38 सीटों पर मायावती ने अपने प्रत्याशी उतारे, 37 सीटों पर akhileshyadav ने अपने प्रत्याशी उतारे। गठबंधन हुआ तो चुनावी रैलियां हुई। मंच पर मायावती, मुलायम सिंह, akhileshyadav, डिंपल यादव सब एक साथ नजर आए। डिंपल को आशीर्वाद देते हुए मायावती नजर आई तो मायावती का सम्मान करते हुए akhileshyadav नजर आए। लगा कि Uttar pradesh की राजनीति में एक ऐसा बदलाव आ गया है जो 2019 में narendra modi के विजय रथ को रोक देगा। लेकिन जब परिणाम आया तो ठीक उलट आया। मायावती तो कामयाब हुई, मायावती 10 सीटें जीत गई, 38 सीटों में लड़कर 10 सीटें वो जीत गई, लेकिन akhileshyadav की पार्टी 5 सीटों पर सिमट गई। इसके बाद ये सवाल उठने लगे कि आखिर भविष्य क्या है इस गठबंधन का, आगे कैसे चला चलेगा। लेकिन आगे जैसे ही वक्त बढ़ा ये गठबंधन टूट गया। लेकिन ये गठबंधन टूटा क्यों, इसके पीछे की वजह क्या थी? दोस्तों आप याद करेंगे तो आपको याद आएगा कि 2019 में जब ये गठबंधन टूटा तो यह कहा गया मायावती की तरफ से कि हमारा जो गठबंधन करने का फैसला था वो ठीक नहीं था। समाजवादी पार्टी के कुछ नेताओं की तरफ से बयान आए कि हमको तो जो हमारा वोट था वो बीएसपी के साथ चला गया, लेकिन बीएसपी का जो वोट था वो हमारे साथ ट्रांसफर नहीं हुआ, यानी हमको नुकसान हुआ। ये दो तरह की बातें आई। लेकिन दोस्तों पहली बार तकरीबन 5 साल बाद 2024 का भी चुनाव हो चुका है, देश में नई सरकार है, narendra modi तीसरी बार प्रधानमंत्री हैं, हालांकि ये एनडीए की सरकार है। मायावती ने यह खुलासा किया है कि आखिर 2019 में यह गठबंधन टूटा क्यों, कैसे टूटा। बाकायदा एक बुकलेट मायावती ने जारी की है, 55-56 पेजों की यह बुकलेट है। उपचुनाव, राजनीतिक संघर्ष, तमाम मुद्दों पर इसमें बातचीत की गई है, कार्यकर्ताओं को बताने की कोशिश की गई है। 2014 और 2024 ये दो लोकसभा चुनाव थे जिसमें बीएसपी की सीटें Uttar pradesh में जीरो हो गईं। 2019 में 10 सीटें मिली, वो भी akhileshyadav के साथ गठबंधन करके मिली। मायावती का यह कहना है कि 2019 का लोकसभा चुनाव जैसे ही खत्म हुआ, akhileshyadav ने उनका फोन उठाना बंद कर दिया था और इसी वजह से Uttar pradesh में समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गठबंधन टूट गया, यानी कि इस गठबंधन में स्वाभिमान आड़े आ गया था। akhileshyadav फोन नहीं उठा रहे थे, ये मायावती का कहना है। लेकिन दोस्तों मायावती ने जब यह बुकलेट जारी की, जब इस तरह का बयान दिया, जब इस तरह का एक गंभीर आरोप लगाया, तो इसके बाद इत्तेफाक था कि akhileshyadav की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और akhileshyadav से जाहिर सी बात है कि पत्रकारों ने मायावती के स्टेटमेंट पर सवाल पूछा।
akhileshyadav ने कहा कि मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं थी। जिस वक्त गठबंधन टूटा उस वक्त मैं बहुजन समाज पार्टी के नेताओं के साथ किसी कार्यक्रम में मंच पर मौजूद था, वहां बैठा था, तब मुझे यह गठबंधन टूटने की जानकारी मिली, मुझे इस तरह की कोई जानकारी नहीं है। यानी akhileshyadav ने बड़ी सफाई से बता दिया कि गठबंधन टूटने के पीछे की जो वजह मायावती की तरफ से बताई जा रही है उसका कोई आधार नहीं है।
जिस समय गठबंधन टूटा उस समय मैं आजमगढ़ के मंच पे था। आदरणीय बलराम यादव जी थे, बलिहारी बाबूजी भी थे। दोनों सपा बसपा का जो लीडरशिप थी सब उस मंच पर मौजूद थी। किसी को नहीं पता था कि गठबंधन टूटने जा रहा है, किसी को नहीं पता था। मैंने खुद फोन मिलाया था ये पूछने के लिए कि आखिरकार ये गठबंधन क्यों तोड़ा जा रहा है और जो सामने प्रेस मुझे मंच के नीचे मिलेगी उसको मैं जवाब क्या दूंगा। तो कभी-कभी लोग अपनी बात को छिपाने के लिए भी इस तरह की बातें रखी जाती हैं।
दोस्तों 2024 में भी ये गठबंधन होने की, गठबंधन करने की कोशिश की गई, कोशिश की गई कि इंडिया गठबंधन में मायावती आ जाएं, लेकिन 2024 में यह तस्वीर मुकम्मल नहीं हो सकी। मायावती इस अलायंस का हिस्सा नहीं बनी। जाहिर सी बात है, akhileshyadav और मायावती दोनों लोगों की ही तरफ से दूरी बनाए रखने का फैसला किया गया था। अब दोस्तों यहां सवाल यह अहम हो जाता है कि आखिर मायावती ने यह बात आज क्यों बताई। Uttar pradesh में जब उपचुनाव की चर्चा है, 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाला है, तब मायावती इस बारे में यह खुलासा क्यों कर रही हैं? मायावती ये क्यों बता रही हैं कि akhileshyadav ने उनका फोन नहीं उठाया था, इस वजह से गठबंधन टूट गया? क्या इसके पीछे बहुजन समाज पार्टी की कोई रणनीति है? क्या इसके पीछे उपचुनाव को लेकर कोई स्ट्रेटजी बनाई जा रही है, या फिर इसके पीछे आकाश आनंद का ब्रेन काम कर रहा है? क्या मायावती, बीएसपी, आकाश आनंद, ये तमाम लोग ये मिलकर एक ऐसा प्लान बना रहे हैं, ऐसा चक्रव्यूह बना रहे हैं जिसमें akhileshyadav फंसते हुए नजर आए? क्योंकि akhileshyadav ने जिस तरह से Uttar pradesh में प्रदर्शन किया है, लोकसभा चुनाव में 37 सीटें समाजवादी पार्टी जीती है, उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी हो या बसपा हो, हर किसी की नींदें उड़ गई हैं और मायावती को अपनी राजनीतिक जमीन के खिसकने का डर सताने लगा है। और इसीलिए, इसीलिए शायद मायावती अपनी पार्टी को मजबूत करने के लिए अपने लोगों के बीच में, अपने समाज के लोगों के बीच में यह संदेश देना चाहती हैं कि समाजवादी पार्टी ने मायावती का सम्मान नहीं किया। गठबंधन के बाद उनके स्वाभिमान को चुनौती दी गई, उनका फोन नहीं उठाया गया। दोस्तों, मायावती जानती हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव में दलित वोट, बड़ी तादाद में दलित वोट समाजवादी पार्टी के साथ गया है और यह भी मायावती को डर लगने लगा है कि ऐसा ना हो कि दलित वोट akhileshyadav के साथ ही रहे तो आने वाले चुनाव में बहुजन समाज पार्टी को बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए अपने समाज को एकजुट रखने के लिए, एक साथ रखने के लिए, मजबूत रखने के लिए मायावती ने शायद एक ऐसा प्लान बनाया है जिसके हिसाब से उनके समाज के जो लोग समाजवादी पार्टी के साथ गए वो वापस बीएसपी में आ जाए और बसपा एक बार फिर से Uttar Pradesh में अपने कदम मजबूत कर सके। दोस्तों, इस खबर पर आपकी जो भी राय हो, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।